दोस्तों, एक बार फिर से मैं अंकिता के घर पे हूँ और करीब एक महीने से ऊपर का समय हो चुका है अंकिता हत्याकांड को लेकर। और कल आपने देखा है कि किस तरह से वहाँ पर जो वनंतरा रिजॉर्ट है, उसके बगल में जो फैक्ट्री है, पुलकित और विनोद आर्य की, वहाँ एक बिल्कुल संदेहास्पद तरीके से वहाँ पे आग लगा दी गई। और वो आग क्यों लगाई गई, इस, इसका भी एक चर्चा का विषय बना हुआ है कि क्या वहाँ कोई साक्ष्य थे और उन्हें नष्ट किया गया है। मेरे साथ यहाँ पे यूकेडी के शांति भट्ट जी भी आए हुए हैं, जुयाल जी भी आए हुए हैं यहाँ पे। और अंकिता के पिताजी और उसके भाई मेरे साथ हैं यहाँ पे। तो आइए आप लोगों से बातचीत करते हैं। भट्ट जी, आज आप यमकेश्वर से यहाँ पे पहुँचे हैं। आपके ही क्षेत्र में ये घटना हुई है और कल फिर से जब वहाँ आग लगी तो फिर एक बार ये लगा कि फिर कुछ ना कुछ गड़बड़ करने की कोशिश की जा रही है। आपको क्या लगता है कि क्यों लगी है वहाँ? लगी तो नहीं है, लगाई गई है। ये किन लोगों द्वारा कल वहाँ पे आग लगाई गई होगी?
देखिए, वहाँ की स्थिति ये बता रही है कि कोई ना कोई घटना किसी के द्वारा वहाँ पर घटित की गई है। ओस में आग लगना गले के नीचे नहीं उतर रहा है और जिस तरीके से कहा जा रहा है कि ये शॉर्ट सर्किट है, जबकि वहाँ पर बिजली के कनेक्शन नहीं थे और इन्वर्टर का बहाना बनाया जा रहा है, जबकि इन्वर्टर के अंदर अगर बैटरी डाउन हो जाती है तो वो स्वतः बंद हो जाता है। वहाँ कोई इस तरह के ब्लास्टिंग वगैरह या गर्म होकर कोई आग लगने जैसी घटना इन्वर्टर से नहीं होती। तो कहने का मतलब है, जिस थ्योरी को ये लोग बता रहे हैं वो संदेह पैदा कर रही है। हमारा ये कहना है, सवा महीने से ज़्यादा हो चुका है, अंकिता बिटिया को न्याय की लड़ाई सामाजिक संगठन लड़ रहे हैं, आप जैसे पत्रकार इस बात को उठा रहे हैं। न्याय के लिए निराश होकर आप जैसे पत्रकार को हाईकोर्ट का सहारा लेना पड़ा, ये इस लोकतंत्र के लिए बहुत बड़ी दुखद बात है। हमारा ये कहना था कि सरकार इसमें आगे आकर यदि जो कोहरा सा बना हुआ है कि उस बिटिया के साथ उस रात क्या घटना घटी, इसको यदि सरकार आगे आती, जांच एजेंसियां आगे आकर ये कहती कि अपराधी के साथ ये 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 हमने कर दिया है, ये ये इसमें साक्ष्य हैं और इस तरीके से हम इस, इन अपराधियों को सख्त से सख्त सजा दिलाने में कामयाब होंगे। मगर बयानों में बदलाव, चाहे फिर वो डीएम का हो, चाहे फिर वो पुलिस का हो, चाहे फिर विधायक का हो, सरकार का हो, हर व्यक्ति के दोहरे तिहरे बयान जिस तरीके से निकल कर आ रहे हैं, एक संदेह प्रकट किया जा रहा है आम जनमानस के मन में कि कोई बहुत बड़ी साजिश है जिसे बचाने की पूरी कयावत जो है सरकार कर रही है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है। बताइए, अभी तक वीआईपी का पता नहीं है। उस बिटिया को जिस वीआईपी के कारण अपनी जान खोनी पड़ी उसका पता नहीं चल पा रहा है। ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है, जबकि अपराधी हाथ में है। दो डंडे पड़ते ही अपराधी तोते की तरह पुलिस के आगे अपने सारी बातें खोल देता, नहीं खोल पा रहा है। ये चिंता का विषय है। कल दोबारा जब वहाँ आग लगी तो हमारे गाँव के लोगों ने उस पर सवाल खड़े करे और सबसे बड़ी बात उन्होंने ये कही है कि अपराधी की पत्नी, पुलकित की पत्नी वहाँ आई थी, उसका वहाँ आना यह बताता है कि कोई बहुत बड़ी साजिश इस आग के पीछे है। अब क्योंकि परसों तीन तारीख को हाई कोर्ट में इसमें क्या निर्णय आएगा, मुझे पूर्ण उम्मीद है कि जब सरकारें पंगु हो जाएँ, लोकतंत्र खत्म हो जाए, जनता न्याय के लिए त्राहिमाम त्राहिमाम करे, तो एकमात्र सहारा लोकतंत्र में फिर न्याय का मंदिर होता है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि हाई कोर्ट से अंकिता बिटिया को तीन तारीख को न्याय होता हुआ दिखेगा और उत्तराखंड के जनमानस को बड़ी शांति मिलेगी कि अपराधी अब बचेंगे नहीं। मगर उत्तराखंड के अंदर सनातन धर्म की बात करने वाली भारतीय जनता पार्टी के नेता ये बता नहीं पा रहे हैं कि अंकिता किस अल्पसंख्यक समाज की थी। ये तो हमारी ही सनातन धर्म की बेटी थी और आप सनातन धर्म का ढोंग कर कर उसी के बेटे को, बेटी को न्याय दिलाने के लिए आपका जिस तरीके का रवैया है ये लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है। जनता इस बात को समझ रही है कि मैदानी क्षेत्र के व्यक्ति ने पहाड़ की बेटी के साथ जो अन्याय किया है, पूरा पहाड़ जल रहा है और उसे न्याय मिलेगा कोर्ट के माध्यम से। हम इस उम्मीद को लेकर आज हम यहाँ पर आए हैं, इनके पिताजी से बात करी है और जिस तरीके का आक्रोश इनके पिताजी द्वारा दिखाया गया है, इससे पता लगता है कि बहुत जबरदस्त चिंगारी पूरे उत्तराखंड में लगी हुई है। देखना यह है कि तीन तारीख के बाद सरकार का चेहरा कैसे जनता के बीच में आएगा।
आ, मेरे साथ यहाँ पे जुयाल जी भी हैं, जुयाल जी भी भट्ट जी के साथ आए हैं, वरिष्ठ नेता हैं यूकेडी के और लोकसभा प्रभारी हैं पौड़ी लोकसभा क्षेत्र के। जुयाल जी, बहुत दुखद है ये जो सब कुछ हो रहा है। फिर बार बार कभी आग लगा दी जाती है, कभी जेसीबी से रिजॉर्ट तोड़ा जाता है, तो कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि कोई वीआईपी, कोई इतना बड़ा नेता जो सत्तारूढ़ दल के नज़दीक हो सकता है या संघ के नज़दीक हो सकता है, कोई बड़ा आदमी तो है जिसे बचाने के लिए रोज कुछ ना कुछ वहाँ पे होता है। आपको क्या लगता है?
देखिए, ये पहले दिन से ही जब ये संज्ञान में आया कि साहब 18 तारीख को एक बेटी की हत्या हो गई और चार पाँच दिन तक उसकी बॉडी का पता नहीं चला, और जिस हालत में वो बॉडी उसी दिन ऐसा लगता था कि वो कुछ घंटे पहले ही बॉडी जो है नहर में डाली गई, क्योंकि उसके जो शरीर था उसको मछलियों ने किसी ने नुकसान नहीं पहुंचा गया था। तो पहले तो ये इस पे संदेह होता है कि पहले तो पटवारी का छुट्टी पे चला जाना, थाना वहीं पे लक्ष्मण झूला थाना, ऐसा तो होने से पुलिस तो दूर दूर तक सूंघ लेती है। अगर कहीं कोई भी ऐसा अपराध हो तो पुलिस सूंघ लेती है। वहाँ पर सालों से अवैध निर्माण चल रहा है, अवैध रिजॉर्ट चल रहे हैं, वहाँ ये तमाम व्यभिचार सब तमाम चीज़ तो पुलिस को नहीं पता है। तो सारी चीज़ें, और ये स्पष्ट है कि ये सब काम पुलिस के संरक्षण में हो रहा था। उसके बाद आती है साक्ष्य छुपाने की बात। भाई आप रात के तीन बजे विधायक के समक्ष वो रिजॉर्ट पर डोजर चल रहा है और आज तक पुलिस इसको नहीं, ये तो पटवारी पटवारी के पटवारी के चपड़ा से भी पता कर लेगा, उसको अधिकार दे दिया जाए और वो जेसीबी के ड्राइवर को पकड़ ले और उससे पूछे सवाल जवाब करके, तो ये सारी परतें खुलती चली जाएँगी। वो बताएगा भी पीडब्ल्यूडी के सहायक अभियंता से पूछे किसने कहा, उसके बाद एसडीएम से पूछे। अगर पूछताछ होगी तो तमाम विधायक से पूछे, विधायक कोई कोई भगवान है, विधायक भी एक नागरिक है और उस क्षेत्र की जन, जन उनसे भी पूछा है क्यों उनसे उनसे पत्रकारों से पूछा जा रहा है। बड़े शर्म की बात है इस बात है कि जो पत्रकार जिनके माध्यम से ये मामला प्रकाश में आया उनको प्रताड़ित करने की उनको उनको डिमोरलाइज किया जा, सवाल उनसे पूछे जा रहा है, सवाल विधायक से नहीं पूछा जा रहा है, सवाल जनप्रतिनिधि से नहीं पूछा जा रहा है, तमाम साखें मिटाए जाते हैं। तो पुलिस की जो जांच की लाइन दिशा चल रही है वो गलत चल रही है। हम डीजीपी से मिले थे, डीजीपी ने कहा कि हमारी सबसे ईमानदार जो है डीआईजी उस पर लगी हुई है। तो हाँ, हम मानते हैं ईमानदार, निश्चित रूप से ईमानदार है, लेकिन ईमानदार बीजेपी के लोगों को बचाने के लिए, वो अपने पेशे के प्रति ईमानदारी नहीं निभा रही है। अगर वो ऐसे निभाती तो आज तक वो कम से कम वो वीआईपी बेनकाब हो चुका होता। और आज जिस तरह बीच में ये भी भाई आप लोगों की कृपा से हम तो आपका विशेष करके आशुतोष ने, नेगी और एक रावत जी, दो तीन हमने जो देखे हैं जिन लोगों ने अपनी जान की परवाह किए बगैर ये तमाम साक्ष्य जनता के सामने रखे हैं, सबसे पहले मैं उनको साधुवाद देना चाहता हूँ। इसी जांच के दौरान एक भी आया कि वहाँ पर कोई पिंजरा था, पिंजरे पे खून लगा था, तो इसका मतलब उसको उसका पिंजरे से भी संबंध है। और आज आज तैंतालीस दिन हो चुके हैं, आज कल बयालीस दिनों बाद अब ऐसा लग रहा है कि जो पाँच दिन तक जो डेड बॉडी थी वो कहाँ थी। जो फैक्ट्री पे आग लगाई गई, मुझको संदेह है कि जरूर उसके अंदर या तो वो बॉडी छुपाई गई या जरूर उसका जरूर वहाँ कोई कोई नहीं साक्ष्य है। और आज जो पता चला कि सब उसके अभियुक्त की पत्नी आई थी, उसको कहीं ना कहीं से मैसेज किया होगा कि वहाँ भी कुछ रह गया, वहाँ भी आग लगवा दो। मेरा तो ये संदेह है कि वो आग साक्ष्य को मिटाने के लिए, लेकिन सबसे ज़्यादा हैरत की बात कि पुलिस के पहरे में आग लग रही। सबसे ज़्यादा हैरत की बात है कि इसका मतलब मुख्यमंत्री का इसमें सीधे सीधे इन्वॉल्वमेंट है, डीजीपी का इन्वॉल्वमेंट है। अगर पुलिस के पहरे में आग लग रही है लग रही है और वो भी किससे? इन्वर्टर से। इन्वर्टर की जैसे बैटरी खत्म होती है तो वो सर सारा सर्किट खत्म हो जाए तो उसमें आग लगने का सवाल ही हो। तो आप बेवकूफ़ किसे बना रहे हो? ये सवाल हमारा है और हमारा ये अंत क्योंकि हमने पुलिस से कह लिया, सरकार से कह लिया, तमाम लोग, आप आंदोलन करना, धरना कर रहे हैं, धरना से कुछ नहीं होता। अब इस राज्य में अगर थोड़ा बहुत कहीं विश्वास है तो वो न्याय पे है। और आप लोगों ने जो पिटीशन वहाँ पे हाई कोर्ट मान लिया, हाई कोर्ट में दी है, वो स्वीकार हो गई है, तीन तारीख को सुनाई है और हमें पूरा भरोसा है कि जो हमारे माननीय न्यायालय के जो हमारे न्यायाधीश लोग हैं वो इस जघन्य हत्याकांड का पूरा उस पर न्याय करेंगे। और एक बेटी, ये किसी के साथ भी घटना हो जाती है, किसी के साथ भी हो सकती है, तो मुझे पूरा भरोसा है कि तीन तारीख को जो हमारे आप लोगों ने जो रिट पिटीशन है उसमें तमाम साक्ष्य आएंगे जो पुलिस छुपा रही है। न्यायालय अपने संरक्षण में हो सकता है, न्यायालय अपने संरक्षण में इसकी जांच करवाए। तो ये तमाम हम गुहार लगाते हैं। अंतिम अरदास हमारी माननीय न्यायालय से है कि हमें और हमारी बेटी को न्याय दिलाएं।
अब मैं परिवार के लोगों के बीच में जा रहा हूँ और भंडारी जी भी हैं और अजय भी है मेरे साथ। भंडारी जी, भाई साहब, अब तीन तारीख को डेट है वहाँ पे हाई कोर्ट में, तो पिटीशन तो मैंने वहाँ पे फाइल कर दी है हाई कोर्ट में। अब आप लोगों का क्या विचार है आगे?
हाँ, विचार तो ये है कि एक तो मेरी बेटी को न्याय मिलना चाहिए और इन दरिंदों को फांसी के तहत एक तो फांसी मिलनी चाहिए। और दूसरी बात ये कि जब 22 तारीख को लक्ष्मण झूला कार्रवाई पौड़ी डीएम से कार्रवाई हुई थी, तो उसके बाद बाईस तारीख को तीन बजे के आसपास, ढाई तीन बजे के आसपास वहाँ छापा पड़ा रिजॉर्ट में, तो रिजॉर्ट जो है सीज हो गया था। तो जब सीज हो गया तो, तो पुलिस प्रशासन में पूरी लगी रही होगी, मतलब वर्जित क्षेत्र हो गई रही। तो उसके बाद 22 तारीख को उन रात में जब डेढ़ एक डेढ़ बजे के आसपास जब वहाँ बुलडोजर द्वारा तोड़ा गया, तो किसकी अनुमति से तोड़ा गया? और अभी तो संभावना लगी कि इनो बिष्ट के माध्यम से वहाँ ये कार्य जो तोड़ा। तो एक तो सबसे पहले एक जो बुलडोजर का, बुलडोजर में जो ड्राइवर था, तो ड्राइवर को रियासत में लिया जाए तो वो अपना आप ही अपना आप खुद बता देगा कि वो कौन किसके आदेश में तोड़ा गया, मतलब चेंज बन दी जाएगी। तो और फिर दूसरी बात, कल जो 28 अभी अट्ठाईस अक्टूबर को जो वहाँ पे ये था फैक्ट्री थी, तो उसमें लाग आग कैसे लगी गई? तो ये है कि, कि विनोद आर्य का और प्रशासन की मिली जुली साजिश है और इसको जानबूझ के इस पर आग लगा दी गई। क्योंकि पुलकित की मैसेज वहाँ पहुँची हुई थी तो भाई आग लगी तो पहले क्यों नहीं लगी? पुलकित आर्य की मैसेज से पहले क्यों नहीं लगी? बाद में कैसे लग गई? फिर दूसरी बात कि बिजली के जो तार थे सप्लाई थी, वो तो पहले ही से कट चुकी थी। तो ये ये कह रहे हैं कि शॉर्ट सर्किट से शॉर्ट सर्किट से क्या लगे कैसे लगी? तो ये तो एक तो उनका पूरा पूरा एक षड्यंत्र है कि यहाँ जो जितने भी सपूते थे या पहले इन्होंने जो जो केसेज वहाँ हमारी बहनों या बेटियों के साथ किया होगा, ये पूरे वहाँ सपूत रहे होंगे। इन्होंने जो उसको नष्ट करने के लिए जानबूझ के आग जलाई।
जब तक मेरी बेटी ते न्याय नहीं मिलू बस तब तक हम चैन की सांस नहीं लें बस ना।
क्या चाहते हो आप?
हम तीन जना की बस में जो तीन अपराधी छन वो तो फांसी का तख्त पर जल्दी से जल्दी मतलब चढ़ जानो तभी मेरी बेटी ते और हमारे आत्मा ते शांति मिलू और तभी हमारा जीवन भी सफल होलू बस। नहीं तो हमारा हम मतलब हम हमारा जीवन तो मतलब व्यर्थ कुछ नहीं हमारे जीवन क्या हम तो वही दिन मर गए चाहे दिन मेरी बेटी हम तो छोड़ी थे मतलब यो दरिंदो हाथ चढ़ी मेरे बेटी के लिए मैंने था पाली पोसी भी था बड़ी करी। मैं कुछ बता नहीं सकता आज मेरे दिल पर मैं रात दिन कह न से सकूँ तो बस मैं बोल बस मेरी यही प्रार्थना थी कि मैं तने तब तक मतलब मैं चैन की सांस नहीं ले सकता जब तक यो हत्यारों तो फांसी नहीं चढ़ बस। यही मेरी उच्ची।
मैं डोभ सिरकोट में बैठा हूँ। मेरे बगल में मेरी बहन जो अंकिता की माँ है, रो रो कर केवल एक ही बात कह रही है कि मेरी बेटी को न्याय मिले, दरिंदों को फांसी हो। सरकार की कार्यप्रणाली पर जो सवाल खड़े हो रहे हैं, शंका इस परिवार को भी है। उम्मीद कोर्ट से है। देखना यह है कि तीन तारीख को कोर्ट से क्या फैसला आता है। जब लोकतंत्र की हत्या हो जाती है, सरकार नाम की चीज नहीं होती, तब न्यायालय के भरोसे जनमानस को रहना पड़ता है। अंकिता की माँ भी यही चाहती है कि मुझे और मेरी बेटी को न्यायालय से जो है न्याय मिले और दरिंदों को फांसी हो, तभी मेरी आत्मा को शांति होगी। देखते हैं तीन तारीख को क्या निर्णय होता है। नमस्कार।